हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग काफ़ी अच्छे हैं और आपकी एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। ओके, तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में मुझे आज बात करनी है क्योंकि मुझे लग रहा है कि ये बहुत ही बड़ा एक इंपॉर्टेंट इशू है। आ, लोग जो है इग्नू में एडमिशन करा रहे हैं बट उनको स्टडी मटेरियल टाइम पे नहीं पहुंच पा रही है, प्लस जो ऑनलाइन मटेरियल उनको मिलना चाहिए वो भी उन तक ठीक तरीके से पहुंच नहीं पा रहा है। तो किस तरीके से आप अपने ऑनलाइन मटेरियल को चेक कर सकते हो कि आपका मटेरियल जो है कहाँ तक पहुंचा है, कब तक आपके पास पहुंचेगा, या अगर आपको ऑनलाइन डाउनलोड करना है सारा का सारा बुक्स, तो मैं वो भी आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, ताकि आप ठीक तरीके से चेक कर पाओ कि आप you know study ठीक तरीके से कर पाओ। मेरा सोल पर्पस यही है, राइट। तो जो भी वीडियोस हमारे चैनल पर अवेलेबल हैं आप उन सबको वॉच कर लो, Commerce ePathshala पे प्लेलिस्ट में जाकर के देख लेना, है ना। उसके अलावा आप हमारे इस वाले वेबसाइट पे विजिट कर सकते हो जिसका नाम है commerce e Pathshala, right. Commerce e Pathshala dot blogspot dot com. आपको इस तरीके से हमारे जो है वेबसाइट का नाम टाइप करके हमारे इस वाले you know website पे चले आना है। उसके बाद आपको क्लिक करना है स्टडी मटेरियल पे। लोगों को स्टडी मटेरियल को लेकर के बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, स्टडी मटेरियल वो लोग डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं, स्टडी नहीं कर पा रहे हैं ठीक तरीके से। प्लेलिस्ट में वीडियोस तो अवेलेबल हैं, बहुत सारी ऐसे टॉपिक्स हो सकती हैं लेकिन जो कि आपको लगता है कि आपको पढ़ना चाहिए, but due to you know less availability of your book you are not able to study that particular question. तो उसके लिए मैं चाह रहा हूँ कि मैं थोड़ी सी आपकी हेल्प कर दूँ। तो स्टडी मटेरियल हमारे एंड से आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई भी चार्जेस नहीं है। तो अगर आप NCERT Commerce की स्टडी कर रहे हैं तो यहाँ से आप अकाउंट्स, बीएसटी, ECONOMICS, अगर आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका जो कोर्स है यहाँ पे आपसे एक्सेस मांगेगा, आप रिक्वेस्ट करना, मैं वहां से फिर एक्सेस आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो यहाँ से आप जो है डायरेक्टली जाकर के बुक्स को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर आप इग्नू की स्टडी कर रहे हैं, जो कि मैक्सिमम स्टूडेंट इग्नू से स्टडी कर रहे हैं, राइट, तो उनको अगर अपना स्टडी मटेरियल का स्टेटस चेक करना है, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है चेक स्टडी मटेरियल स्टेटस, तो इस क्लिक here वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। सिंपली क्लिक करने के बाद एक वेब पेज खुलेगा। यहाँ पे अगर आपका एडमिशन जिस भी सेशन में हुआ होगा, सपोज आपका एडमिशन अगर जनवरी 2022 सेशन में हुआ है, तो इसके ऊपर आप क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एनरोलमेंट आईडी आप अपना डालोगे और सबमिट करोगे, आपका मटेरियल डिस्पैच स्टेटस जो है आपको पता चल जाएगा, है ना। आपको बस ईयर चूज करना है कि किस ईयर किस सेशन में आपका एडमिशन हुआ है, और वहां से फिर आप अपना डिटेल्स डाल करके आप चेक कर पाओगे, ठीक है ना। इसके अलावा आपको अगर स्टडी मटेरियल, जैसा कि मैं कह रहा हूँ कि स्टडी मटेरियल आपको चेक करना है, बीकॉम के हो या फिर आप एमकॉम के हो, बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। जैसे कि बीकॉम का जो ओल्ड सिलेबस है, क्लिक here के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करोगे आपका जो स्टडी मटेरियल है वो आपके आंखों के सामने दिखेगा, है ना। इको 1 से लेकर के इको 14 तक और ए ई डी, ए एम के, ये सारे सब्जेक्ट तो थे वो भी हैं अवेलेबल, है ना। इसके अलावा अगर आपको बीकॉम न्यू जो सिलेबस है वो चेक करना है, वो अगर डाउनलोड करना है आपको, तो सिंपली आप क्लिक here के ऊपर क्लिक करेंगे। आ, यहाँ पे रिक्वेस्ट मांग रहा है, ठीक है, मैंने इसको साइन मतलब आ, करके नहीं रखा हुआ। आप सिंपली जो है यहाँ पे रिक्वेस्ट यहाँ पे डालें, मुझे मेरे पास आ जाएगा, मैं उसको एक्सेस दे दूंगा आपको, आप वहाँ से वहाँ से जाकर के आप चेक कर पाएंगे, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है स्टडी मटेरियल डाउनलोड करने का, इवन आप डाउनलोड भी कर पाएंगे, कोई इशू नहीं है उसमें, ठीक है ना।
तो ये हमारी वीडियो थी जहाँ पे मैंने आपको बता रहा था कि स्टडी मटेरियल आप किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हो और स्टडी कर सकते हो बहुत ही आसानी से। तो स्टडी मटेरियल देखो एकदम लास्ट में, ये जो हमारा वेब पेज है, जितने भी सारे यहाँ पे टैब है, सबसे लास्ट टैब अब आपका स्टडी मटेरियल का है। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और जो भी आपको डाउनलोड करना है, सपोज एमकॉम करना है तो एमकॉम के क्लिक के ऊपर क्लिक करोगे, एक्सेस मांगेगा, मैं एक्सेस दे दूंगा आपको, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। I hope कि आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया भाई तो प्लीज दोस्तों के साथ शेयर कर दो, क्योंकि बहुत सारे लोगों को बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो रही हैं ड्यू टू स्टडी मटेरियल, तो ये जो है उनके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखो, बाय बाय, थैंक यू।